Hi guys, welcome and welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में एक बहुत ही इजी सा सिंपल सा makeup look आपके साथ में शेयर करूंगी, जिसे आप आसानी से कर सकते हैं affordable product के साथ। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं डॉट एंड की का लिप ग्लॉस अप्लाई कर रही हूँ। आप इसकी जगह लिप बाम या फिर लिप ऑयल कुछ भी अप्लाई कर सकते हैं, ताकि जब तक हम makeup करेंगे तो लिप हमारे प्रेप होते रहेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पर ये गार्नियर का विटामिन सी सीरम अप्लाई कर रही हूँ। आपका जो भी फेवरेट सीरम हो जिसे आप डेली बेसिस पे अप्लाई करते हो, आप वो वाला अप्लाई कर सकते हो। तो मैं इससे ज़्यादातर अप्लाई करती हूँ, बट समटाइम्स मैं प्लम का भी सीरम यूज़ करती हूँ। या फिर अगर आपको सीरम अप्लाई नहीं करना है तो आप इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं। तो आप अपने फेस को फेस वॉश से क्लीन करने के बाद ना टोनर अप्लाई करें, देन मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लें। तो मैं यहाँ पर ये सिंपल का रिफ़्रेशिंग मॉइस्चराइज़र यूज़ करती हूँ, लेकिन आपने अपनी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग जो भी आपका फेवरेट मॉइस्चराइज़र हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आपको makeup करने से पहले अपना स्किन केयर ज़रूर करना है, ताकि आपका जो makeup है वो केकी ना हो और एकदम नेचुरल ग्लोई फिनिश आए। इसके लिए आपको स्किन प्रेप ज़रूर करना होता है। और मैं ये वाला makeup look नाइट टाइम में शूट कर रही हूँ। अगर आप डे टाइम में makeup look कर रहे हैं देन मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने के बाद सनस्क्रीन ज़रूर अप्लाई करें, बिकॉज़ सनस्क्रीन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। उसके बाद मैं ये लैक्मे की CC cream अप्लाई कर रही हूँ। ये काफ़ी अच्छी फिनिश देती है, ग्लोई फिनिश देती है और साथ ही बहुत ज़्यादा हैवी नहीं लगती है। तो आप अगर एक लाइट makeup कर रहे हैं देन आप बीबी क्रीम या CC cream अप्लाई करें, बहुत अच्छा लुक आता है। तो एक ये लैक्मे की CC cream और दूसरी मार्स कॉस्मेटिक की बीबी क्रीम मुझे बहुत पसंद है। तो आप इन क्रीम्स को डेली बेसिस पे भी अप्लाई कर सकती हैं। अगर आप ऑफिस गोइंग गर्ल्स हैं या कॉलेज गोइंग गर्ल्स हैं देन आप इन्हें यूज़ कर सकती हैं, काफ़ी नेचुरल फिनिश आती है। तो मैं इस क्रीम को हमेशा अपनी फिंगर से ही ब्लेंड कर लेती हूँ। आपको कोई भी Beauty ब्लेंडर या फिर ब्रश की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसे ब्लेंड करने के लिए, हाथों से ही काफ़ी अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। और अभी आप इसकी ग्लोई फिनिश देखें, ये ब्लेंड होने के बाद बहुत ही अच्छी फिनिश देती है। देन इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये मार्स कॉस्मेटिक का कंसीलर। आप हमेशा कंसीलर अपने शेड से एक या दो शेड लाइटर लिया करें, ताकि ये आपके फेस को एक तरह से हाईलाइट कर देता है। तो मैं यहाँ पर बहुत ही थोड़ा सा कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मैंने बीबी क्रीम ऑलरेडी अप्लाई करी है और हमें बिल्कुल भी हैवी makeup look नहीं करना है। और कंसीलर को भी मैं फिंगर से ही ब्लेंड कर लेती हूँ, ये काफ़ी अच्छे से ईज़िली ब्लेंड हो जाता है। आप कंसीलर जब अप्लाई करें उसके बाद 15 से 20 सेकंड के लिए रुकें, देन ब्लेंड करना स्टार्ट करें। और जब आप कंसीलर ब्लेंड करें तो एक चीज़ ध्यान दें कि आपको जितना अच्छे से आप कंसीलर को ब्लेंड करेंगे उतना ही अच्छा और नेचुरल फिनिश आएगा। और अगर आपके फेस पे पिंपल्स या डार्क स्पॉट हैं तो आप वहाँ पर भी कंसीलर को अप्लाई कर सकते हैं हाइड करने के लिए उन्हें। इसके बाद मैं यूज़ करूँगी ये इनसाइट कॉस्मेटिक का blush स्टिक। ये भी मुझे काफ़ी पसंद आया, मैंने इसे रिसेंटली परचेज़ किया है और ये blush काफ़ी अच्छा नेचुरल फ्लश लुक देता है, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया।
तो आप डेली बेसिस पे भी इसका यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ये केवल चीक्स पे अप्लाई कर रही हूँ, आप चाहें तो नोज़ और चिन पे भी अप्लाई कर सकते हैं। और इसे भी मैं अपने फिंगर की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से ब्लेंड हो गया है। अब सारे क्रीम प्रोडक्ट अप्लाई करने के बाद मैं उसे सेट करने के लिए ये लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ। ये भी इनसाइट कॉस्मेटिक का है और बहुत अफोर्डेबल है। तो मैं हमेशा बहुत ज़्यादा पाउडर अप्लाई नहीं करती हूँ बिकॉज़ मुझे ग्लोई फिनिश पसंद है, ना कि मैट। बट makeup को सेट करने के लिए तो मुझे लूज़ पाउडर अप्लाई करना ही पड़ेगा। तो मैं एक्स्ट्रा प्रोडक्ट सबसे पहले निकाल देती हूँ अपने हाथों में, उसके बाद मैं इसे अप्लाई कर लेती हूँ इस तरह से। देन अगर आपको बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है तो आप ज़रूर अप्लाई करें पाउडर। इसके बाद जो मैंने इनसाइट कॉस्मेटिक का blush स्टिक यूज़ किया था उसे मैं एज आ आई शेडो भी यूज़ कर रही हूँ। और फिर मैंने इसे भी अपनी फिंगर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लिया और एकदम नेचुरल सा कलर आ गया मेरी आइज़ पे और जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा था। इसके बाद मैं आईब्रो पेंसिल यूज़ कर रही हूँ। ये थी स्विस Beauty की आईब्रो पेंसिल। तो मैं हमेशा ज़्यादातर ब्राउन कलर का आईब्रो पेंसिल यूज़ करती हूँ। आप भी ब्राउन कलर ही यूज़ करें, बहुत ही नेचुरल लगता है। और आप हमेशा अपनी आईब्रोज़ को सेट कर लिया करें बिकॉज़ आईब्रोज़ सेट करने के बाद ना हमारा फेस काफ़ी अच्छा और वेल डिफाइंड लगता है। इसके बाद मैं सेम आईब्रो पेंसिल को एज अ लाइनर यूज़ कर रही हूँ। मैं कोई भी दूसरा लाइनर नहीं अप्लाई करूँगी और इसी को मैं आ, थोड़ा सा स्मच लुक देते हुए अप्लाई कर लूँगी और ये एकदम नेचुरल सा लुक आ जाता है ब्राउन कलर का। और मैं लोअर लैश लाइन पे भी थोड़ा सा इसे ही अप्लाई कर लूँगी। और फिर मैंने फिंगर की हेल्प से ही थोड़ा सा ब्लेंड कर दिया इसे और ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। इसके बाद मैं अपनी आई लैशेज़ को कर्ल करने के लिए ये आई लैश कर्लर यूज़ कर रही हूँ। मैं हमेशा आई लैश कर्लर यूज़ करती हूँ अपनी आई लैशेज़ को कर्ल करने के लिए बिकॉज़ उसके बाद ये कितने अच्छे से कर्ल हो जाती है। देन मैं यहाँ पे ये मेबलिन का कोलोसल मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। तो मुझे ये मस्कारा काफ़ी पसंद है, अफोर्डेबल भी है और साथ ही क्लम्प ही नहीं होता है और आई लैशेज़ एकदम नेचुरल लगती हैं। तो मैं इसे लोअर लैश पे भी अप्लाई कर लेती हूँ। देन अब लिप्स के लिए मैं सबसे पहले ये मार्स कॉस्मेटिक का लिप लाइनर यूज़ करती हूँ। अब ज़्यादातर मैं यही वाला लिप कॉम्बो यूज़ करती हूँ जब मुझे कहीं बाहर ऐसे नॉर्मल कहीं जाना होता है या कॉलेज जाना होता है तो मैं क्या करती हूँ, पहले लिप लाइनर को अप्लाई कर लेती हूँ, उसके बाद ये लिप लाइनर को अच्छे से एक ब्रश की हेल्प से थोड़ा सा ब्लेंड कर देती हूँ। और जब ये अच्छे से ब्लेंड हो जाता है इसके बाद मैं वही same lip gloss dot in key का इसके ऊपर अप्लाई कर लेती हूँ। और आप चाहें तो आप कोई सी भी न्यूड लिपस्टिक अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको ग्लॉसी लिप्स नहीं चाहिए तो। देन लास्ट में makeup को लॉन्ग लास्टिक रखने के लिए मैं यहाँ पर स्विस Beauty का makeup फिक्सचर यूज़ कर रही हूँ। इसे अच्छे से शेक करने के बाद अपने फेस पे अच्छे से स्प्रे कर लिया और ये हो गया डन। और ये रहा हमारा फाइनल लुक जो कि बहुत ही ईज़िली मैंने किया है और काफ़ी affordable product के साथ। तो मैं सारे products को टैग कर दूंगी वीडियो में। अब आप भी इस नेचुरल से makeup look को क्रिएट कर सकते हैं। अब अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे न्यू वीडियो की। और अगर चैनल पे न्यू हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।